नमस्कार, आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT और मैं हूं आपके साथ Kulwant Singh. दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से अपील है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, क्योंकि टाइटल आप लोगों ने पढ़ ही लिया कि क्या मामला है। फिर भी आपको बता दें कि Panipat के शिवनगर में 17 तारीख का ये मामला है, जब एक बच्ची को छत से फेंका गया था। मात्र एक दो घंटे की वो नवजात बच्ची थी, उसे मारने के लिए नीचे फेंक दिया, उसे कुत्ते नोच रहे थे। पुलिस ने मामला दर्ज किया, उस महिला की तलाश कर रही थी या नहीं कर रही थी ये पुलिस को पता हो, लेकिन इससे पहले Panipat की एक समाज सेविका है सविता आर्य, उसने उस महिला को ढूंढ निकाला। पुलिस को बुलाया गया मौके पर और कई घंटे वहां पर, अ, जो है तमाशा भी होता रहा। आखिरकार 2-3 घंटे बाद पुलिस उस महिला को अपने साथ ले गई। सविता आर्य ने पुलिस को इन्फॉर्मेशन दी, पुलिस मौके पर पहुंची। लेकिन बड़ी बात करने जा रहा हूं, उससे पहले आप लोगों से अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, क्योंकि Panipat पुलिस पर बड़े ही गंभीर आरोप लगे हैं। कितने दिन हो गए आपको पता है ये मामला जो है चल रहा है। उसके बाद, अ, उस महिला को Panipat के सिविल अस्पताल में दाखिल करवाया गया। 10 दिन 15 दिन वो महिला वहां पर रहती है। उसके बाद उसके निकाह की पूरी सेटिंग जो है की जाती है। चौकी इंचार्ज जो वहां के हैं उनके ऊपर गंभीर आरोप लगे हैं कि पैसे खाकर उन्होंने उस लड़के को गिरफ्तार नहीं किया जो उसका कथित प्रेमी था। मामला सबको पता लग गया कि ये कैसे कैसे कौन लड़का था और लड़की के साथ कैसे टच में आया, और उसके बाद ये बच्ची जो है पैदा हुई और बच्ची को फेंक दिया गया। अब मुद्दे की बात पर आते हैं। आज उस महिला की छुट्टी हो गई है सिविल अस्पताल से, लेकिन इन 10 दिनों में बड़ी सेटिंग का खेल जो है खेला गया। इंचार्ज जो परविंदर कुमार हैं उनके ऊपर गंभीर आरोप लगते रहे कि, आ, उस लड़के कथित प्रेमी को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। गिरफ्तार आज तक भी नहीं हुआ। महिला को इस समय की बात है, आप लोग लाइव, अ, जुड़े हुए हैं, जो सेक्टर 11-12 के रहने वाले हैं उनके लिए खबर है कि सेक्टर 11-12 चौकी में इस समय जो है, अ, उस महिला को भी ले जाया गया है और जो क-, कथित, अ, प्रेमी हैं वहां पर उसके परिवार वाले भी जो है बुलाए गए हैं। वहां भी निकाह की सेटिंग जो है चल रही है, आरोप लगे हैं, लेकिन बड़े अधिकारियों तक ये बात नहीं है। ऐसा कैसे हो सकता है? Panipat के एसपी जो है सुलझे हुए, आ, पुलिस अधिकारी हैं, उनके पास इस बात की पुख्ता जानकारी होगी कि उनका इंचार्ज जो है क्या कर रहा है। हम, आ, आज दिन भर जो है हंगामा तो रहा। अब से ये वीडियो खत्म होने के तुरंत बाद हम वो हंगामे की वीडियो जो है VOICE OF PANIPAT पर लाइव लेकर आएंगे। आ, चौकी इंचार्ज का क्या कहना है, उस लड़की को जो है ले जाया गया, लड़की के पिता का क्या कहना है, और वो वीडियो भी उसमें है जिसमें ये बताया जा रहा है कि चौकी इंचार्ज ने ही सारी सेटिंग जो है की है। उसके हिसाब से ये सारा मामला जो चल रहा है। फिलहाल सेक्टर 11-12 चौकी में लड़के के परिवार वाले इस समय पहुंचे हुए हैं और ये देखेंगे कि, आ, क्योंकि पुलिस के बड़े अधिकारियों के पास मीडिया ने यह मामला जरूर पहुंचा दिया, एसपी की नॉलेज में ये सारा मामला है कि जो सारा खेल है वो क्या चल रहा है।
इससे पहले sawitaarya से मैं बातचीत करवाऊं। Panipat VOICE OF PANIPAT के स्टूडियो में आज लाइव बैठे हैं मेरे साथ। मामला क्या हुआ, कैसे हुआ, ये सारी जानकारी आपके पास है, लेकिन फिर भी आज क्या हुआ और उनके पास क्या-क्या सबूत है। VOICE OF PANIPAT के पास तमाम वो सबूत है जिससे ये पता लगता है कि Panipat पुलिस ने इस सारे मामले में कितनी बड़ी लापरवाही की है। अगर ये निकाह हो जाता है, शादी हो जाती है, तो एक ये परंपरा चल जी-, चल जाएगी, फिर प्रेमी प्रेमिका संबंध बनाए, बच्चे को फेंक दे, ऐसी समाज सेविका सामने आए, माँ को ढूंढे, पुलिस सेटिंग करे, पैसा बनाए और उसके बाद दोनों की शादी करके बच्ची को सौंप दे। लेकिन उन दोषियों को सजा कब और कैसे मिलेगी, क्योंकि दो, अ, घंटे की नवजात बच्ची को कुत्ते ने नोचा, शायद वो मर भी सकती थी। अ, जल्दी ही उसे सिविल अस्पताल पहुंचाया गया, अ, जहां बच्ची अब सुरक्षित है और सेफ है। अब निकाह करने के बाद उनका पाप तो छुप जाएगा, लेकिन जिस बच्ची को फेंक दिया गया वो बच्ची कैसे वो माँ अपनाएगी, कैसे वो बाप अपनाएगा, क्योंकि बच्ची को दो घंटे के बाद फेंक दिया गया था। उस समय ये भी आरोप थे कि जब ये बच्ची पैदा हुई वो कथित प्रेमी उनके घर पर ही था, हालांकि उनके जो पिता है वो मना करके कि मैं घर पे नहीं था और मेरे को सारी जानकारी नहीं है। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि नौ महीने बच्चा पेट में रहे और उनके माँ-बाप को पता ना लगे कि ऐसा काम हो रहा है। मामला क्योंकि सुर्खियां इसलिए बन रहा है, इस मामले को दिखाना नहीं चाह रहे थे, लेकिन सुर्खियां इसलिए बन गया कि एक दो घंटे की बच्ची को फेंक दिया गया और कुत्तों के पास उसे नोचने के लिए फेंक दिया। अ, समाज सेविका सामने आई। अब क्या है, पुलिस अपनी एक स्टोरी जो है तैयार कर रही है। दस दिन हो गए हैं, एक सौ चौंसठ के बयान उस महिला के दर्ज नहीं किए गए, ना ही उस लड़के को गिरफ्तार किया गया। यूपी के कुछ लोगों के ऊपर आरोप है कि उन्होंने बीच में पड़ के जो है परविंदर कुमार के साथ सेटिंग कर दी। अब जो है मामला जो पुलिस बनाने जा रही थी कि निकाह, अ, हो जाएगा दरगाह में, उसके बाद एसडीएम में पेश, अ, के सामने पेश कर दिया जाएगा, दोनों की शादी करा दी जाएगी और उसके बाद बच्चा उन्हें सौंप दिया जाएगा और मामला ये जो बिल्कुल खत्म कर दिया जाएगा। लेकिन अभी तक भी उस कथित प्रेमी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। sawitaarya से डायरेक्ट बातचीत करते हैं। सविता जी, अ, अ, गंभीर आरोप है, अ, चौकी जो किशनपुरा के इंचार्ज है परविंदर कुमार पे। आज मीडिया भी बातचीत कर रहे थे, उस ढंग से उनकी लय, उसकी आवाज़ से नहीं पता लग पा रहा था कि इनके ऊपर आरोप नहीं थे। और ऐसा हो सकता है कि एसपी के पास या बड़े अधिकारियों के पास इस बात की जानकारी ना हो।
हाँ, सबसे पहले तो मैं VOICE OF PANIPAT का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ और सभी दर्शकों का भी धन्यवाद करती हूँ जो VOICE OF PANIPAT ने जब इस नवजात बच्ची का जो पूरा मामला है बीस तारीख का वो दिखाया और चालीस लाख लोगों ने आपकी उस वीडियो को देखा और ये एक मतलब आवाज़ बनी उस बच्ची की, जिस बच्ची को कुत्तों द्वारा नोचने के लिए फेंका गया था उसकी माँ द्वारा, उस बच्ची की आवाज़ VOICE OF PANIPAT बना। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कुलवंत जी, सत्रह तारीख को आपको पता है कि सुबह दस बजे के आसपास मेरे पास भी फ़ोन आता है और पुलिस के पास भी फ़ोन जाता है कि एक शिवनगर में एक नवजात जो बच्ची है उसको एक पोलोथीन में रोक के और उसका मुंह बांध के, मुंह में कपड़ा ढूस के, पोलोथीन का मुंह बंद करके कि ये तो ये सांस रोक मतलब सांस घुट के ये बच्ची मर जाएगी, या बारह फुट ऊंची छत से उस बच्ची को नीचे फेंक दिया। नीचे वहाँ पे बहुत सारे कुत्ते थे जिन कुत्तों ने उस बच्ची को का, मतलब का, काटते हुए जब राहगीरों ने देखा तो तुरंत पुलिस को भी सूचना करी और मुझे भी सूचना करी और जब मैं मौके पर पहुंची तो उस समय उस बच्ची को सिविल हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया था।
तीन दिन तक पुलिस मामले को रफा, तीन दिन तक भी पुलिस वहाँ पे नहीं पहुँची, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने जब 20 तारीख को खुद अपने मतलब सोर्स लगा के मैं वहाँ शिवनगर में जाती रही और मैंने जब उस बच्ची की उसकी माँ को जब मैंने ढूंढा तो मैंने आपको बताया कि आपके चैनल पे भी मैंने पूरा जो सरे है वो पुलिस को दिया कि भाई पुलिस भी इस मामले में लगी हुई थी और स्वास्थ्य विभाग भी इस मामले में लगा हुआ था। हालांकि रत्ती भर भी पुलिस का उसमें सहयोग नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने पुलिस को सिर्फ इसीलिए कि भी हमारे Panipat पुलिस की जो है वो बदनामी ना हुए और मैंने पूरा ही सरे पुलिस को देने की कोशिश करी, लेकिन उसमें रत्ती भर भी पुलिस का मेरे उसमें सहयोग नहीं था। उसके बाद ऊपर मेरे ऊपर उल्टा इल्ज़ाम ये लगा दिया गया कि भाई sawitaarya तो वहाँ पे मीडिया को लेके पहुँच गई, जो कि दो घंटे के बाद भी वहाँ पे मीडिया पहुँची है। पता नहीं किसने मीडिया को फ़ोन किया, जैसे आप लोग भी दो घंटे के बाद वहाँ पे मौके पे पहुँचे हो और मौके पे जाके जब वो दिखाया और तीन चार घंटे जब वो वहाँ हंगामा हुआ, लोग लाखों लोग वहाँ पे छतों पे चढ़े हुए खड़े थे, आपने भी दिखाया। और उसके बाद पुलिस उसको लेकर ले जाके उसकी माँ को अनफिट बता के और पुलिस ने उसको सिविल हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया। उसके बाद कुलवंत जी वहाँ से खेल शुरू होता है पुलिस का। आज मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि आपका जो चैनल है उसको लाखों लोग देखते हैं, तो मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरी जनता से, पूरे हिंदुस्तान की जनता को बताना चाहती हूँ कि पुलिस ने वहाँ से खेल शुरू कर दिया। पुलिस ने पहला खेल शुरू क्या किया, लड़की को हॉस्पिटल में एडमिट, बच्ची की माँ को हॉस्पिटल में एडमिट करा के, जो अविवाहित थी युवती, उसको हॉस्पिटल में एडमिट करा के उसके बाद इन्होंने उस लड़के को गिरफ्तार किया, जिस लड़के का उसने आपके, आपकी वीडियो में, आपके पास भी वो वीडियो, मेरे पास भी वो वीडियो, जिस वीडियो में उस लड़की ने उस लड़के का नाम बताया, पता बताया और फोन नंबर बताया, वो पूरा आपके पास भी सबूत है, मीडिया के पास भी सबूत है, मेरे पास भी सबूत है, पुलिस के पास भी सबूत है। उसके द-, ए, अगले दो, दो दिन के बाद है पुलिस ने जो है उस लड़के को वहां से उसके घर से मेरठ से उस लड़के को पकड़ के पुलिस यहाँ पे ले आती है Panipat में। दो दिन तक उन्होंने थाने में उस लड़के को रखा। वो सारे सबूत मेरे पास हैं, जो भी जांच अधिकारी है मैं कोर्ट में ही सारे सबूत पेश करूंगी। जितने भी वो थे उस लड़के को दो दिन तक पुलिस यहाँ पे बिठा के रखा पुलिस ने।
मतलब दो दिन, अ, गिरफ्तार हिरासत में रख लिया था पुलिस ने, उसके उसके बाद दिखाएंगे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, जो दिन, दो दिन तक पुलिस ने उसको हिरासत में रखा, लेकिन पुलिस ने कोई भी प्रेस नोट सार्वजनिक नहीं किया। जब भी मीडिया को, कोई सवाल पुलिस से पूछती थी कि उस केस में क्या रहा था, पुलिस या तो फोन नहीं उठाती थी या फोन उठाती तो ये कहती थी कि लड़की अभी अनफिट है, उसके एक सौ चौंसठ के बयान नहीं हुए हैं, अभी तफ्तीश में लड़की नहीं है, वो तफ्तीश करेंगे, बाद में जो नाम बताएगी तब उसको गिरफ्तार करेंगे। मतलब ये घोल मेल जो है पुलिस वो करती रही। उसी दौरान मैंने भी एक दो बार पुलिस को सचेत भी किया। जब मैंने पुलिस को खुद फोन किया तो खुद क्या था, जब भी मैं इंचार्ज के पास फोन करती थी, इंचार्ज या तो फोन उठाता नहीं था, उठाता था तो वहां बैठे किसी भी कर्मचारी को वो फोन दे देता था। जैसे एक दिन मुंशी से बात हुई, वो कहने, मैंने कहा कि इस केस में क्या चल रहा है, बोला मुझे नहीं पता। भैया आप मुंशी हो थाने के, थाने का मुंशी है, वहां पे रिकॉर्ड होता तो आप बता सकते हो इस केस में क्या चल रहा है, लेकिन उन्होंने भी मना कर दिया। फिर उन्होंने मेरा फोन ही उठाना बंद कर दिया। उसके बाद मैंने अधिकारियों के संग, कल मैंने सीएम विंडो में भी एक इसके लिए मैंने कल सीएम विंडो में भी लगाया, और उसके बाद आज उस कुलवंत जी पच्चीस तारीख को बीस तारीख को लड़की को एडमिट करा, लेकिन पच्चीस तारीख को मेरे पास चौबीस पच्चीस तारीख को ये पुख्ता सबूत आ गए थे कि पुलिस इसमें क्या करने जा रही है। उस उन मेरे को ये पता लगा कि भाई मेरे पास वो सारे सबूत हैं। अभी इस लड़की की शादी इन्होंने क्या प्लानिंग बनाई और लड़के जैसे नवजात बच्ची को लावारिस मिली है उसका कोई शिकायत करता नहीं है, तो उसमें आप कोई भी धारा में मुकदमा दर्ज कर सकते हो और बाद में उसकी माँ मिल गई। तो इन्होंने ये प्लानिंग बना ली कि भी लड़के और लड़की का निकाह करवा के, दोनों एक ही धर्म के हैं, लड़के और लड़की की शादी करवा कर उसमें दरगाह में, और उसके बाद उस लड़की को मजिस्ट्रेट के सामने, इसके तहसीलदार के सामने उसके बयान करवा के या एसडीएम के सामने जहाँ भी इन्होंने करवाने थे वो बयान करवा के उसके बाद इस लड़की को, उस बच्ची जो है छोटी बच्ची है इसके साथ इसको लेने के लिए ये एक अपील डालेंगे कि भाई हम अपनी बच्ची को पढ़ना चाहते हैं। लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से ये पूछना चाहती हूँ उन तथाकथित पुलिस वालों से कि आप इनका निकाह करवा के आप इस मामले को रफा दफा करना चाहते हो, लेकिन एक बच्ची को मुंह में कपड़ा ढूस के उसको गला घोट के मारने की जो उसको कोशिश करी गई है, या छत से फेंक के उसको मारने की कुत्तों के सामने कोशिश करी है, बारह फुट ऊंची छत से एक नवजात बच्ची जिसकी उन्होंने ओरनाल भी निकाट रखी थी, वो तीन सौ सात धारा उसको कैसे वो करोगे तुम? उसके ऊपर गंभीर तीन सौ धारा लगती, तीन सौ सात धारा कि उस बच्ची को मारने की कोशिश करी गई। क्योंकि आप एक बात बताओ, आपके आपके चैनल पे लाखों लोगों ने उस वीडियो को देखा है जी, जो वीडियो सबसे पहले वायरल हुई थी जिसमें वो बच्ची मिली थी, उस बच्चे की जो वो जो अड़ोसी पड़ोसी जब उस बच्ची को उठा रहे थे तो वो खुद अपने मुंह से कह रहे थे ऐसी जालिम माँ कैसे हो सकती है, जैसे बच्ची का सिर फूटा हुआ है, कुत्ते उसको काट रहे हैं, उसके मुंह में कपड़ा है और वो पड़ोसी उसको मतलब साफ कर रहे हैं, तो मतलब उस चीज को पुलिस कैसे छुपा सकती है? मुझे ये बताओ कि उसको पुलिस कैसे छुपा सकती है? लेकिन पुलिस ने उसको छुपाने की कोशिश करी, उन्होंने उनको लगा कि सविता आर्य ने उस लड़की को पकड़वा दिया, उसमें पुलिस की किरकिरी होगी और पुलिस ने अपनी एक तरफ वो तो बात दूर की गई, अभी कम से कम एक धन्यवाद ही मेरा बोल दो कि आपने बहुत अच्छा काम किया, लेकिन उसके बाद भी पुलिस ने मतलब अपनी नाकामी को छुपाने के लिए दूसरा और षड्यंत्र रचना शुरू कर दिया। लेकिन जब जैसे जब उनको ये नहीं पता कि जो महिला, और मैंने तीन बार पुलिस की तरफ इशारा किया, तीन बार मैंने सोशल मीडिया पर यह बात डाली कि पुलिस जज बनने की कोशिश ना करे, पुलिस है पुलिस ही बन के रहे। भाई इस मामले में फैसला जज ने सुनाना, आप मुकदमा दर्ज करो, मुकदमा दर्ज करके और आप इसको जो सजा मिलेगी वो कोर्ट देगा, आप जज ना बने, आप पुलिस हो तो पुलिस ही रहे, आपका काम है मुकदमा दर्ज करके कोर्ट में देना, आगे काम कोर्ट का है, कोर्ट इसको क्या सजा देगा, लेकिन आप जज ना बने, आप जज की भूमिका निभा आप इसको कैंसिल कर रहे हो। उस जब मेरे को ये पच्चीस तारीख को ये बात मिली तो मुझे ये लगा कि भाई ये तो कहीं ना कहीं ये मतलब इसको रफा दफा करना चाहते हैं। आपको पता पचास से ज्यादा जो बच्चे या नवजात बच्चे जिनको फेंका गया पुलिस ने नहीं ढूंढा। दो महीने पहले जब मैंने सीएम विंडो में लगाया था मुझे कोई जवाब नहीं मिला था। उसके बाद भी मुझे ये लगा कि भाई ये भी इसके मामले में मैंने कूदना पड़ेगा दोबारा, फिर दोबारा फिर कूदना पड़ेगा और अपनी जान की बाजी लगा के, मतलब सारी मेरे को ये भी पता था कि मुझे धमकी भी मिलेगी, मुझे ये भी पता है कि मुझे मार भी सकते हैं, और अपनी जान की मतलब परवाह कर करे बगैर मतलब पच्चीस तारीख से मैंने सीएमओ हॉस्पिटल के इर्द गिर्द अपनी मतलब पूरी फील्डिंग बिठा दी। मतलब कहने का ये मैं भेष बदल के सुबह से शाम तक कभी किसी रूप में कभी किसी रूप में मतलब मैं हॉस्पिटल में चौबीस घंटे, मैंने अट्ठाईस तारीख को फिर इशारा किया पुलिस को, मैंने अट्ठाईस तारीख को फिर इशारा किया कि पुलिस कोई गलत ना करे। जिस महिला ने तीन दिन तक शिवनगर में एक माँ को ढूँढने के लिए, एक उस कलयुगी माँ को जिसने अपनी बच्ची को, नवजात बच्ची को मारने की कोशिश करी, उस माँ को ढूँढने के लिए तीन दिन जब शिवनगर में दे दिए तो उस माँ को मैं बख्शने तो नहीं दूँगी, उस माँ को और उस पिता को। एक माँ बाप की आस्की की सजा उस बच्चे को तो मैं नहीं देने दूँगी। तो अब दोबारा फिर मैंने मैंने अपनी उसका काम शुरू कर दिया और मैंने 25 तारीख से लेके और आज तक मैंने मतलब हर पल किसी न किसी रूप में थोड़ी थोड़ी देर में हॉस्पिटल के चुगुर्द मतलब कभी मैं कहीं बेस बदल के किसी से बात करी, कभी किसी से, वो सारे सबूत मैंने इकट्ठे किए, जिसमें सब सबूतों में मैं उसके माँ बाप की तरह भी, उसके पिता के पीछे भी मैं साये की तरह रही। कभी मैं उसके परिवार के पीछे हूँ, कभी मैं उसकी माँ मतलब उस लड़की के हॉस्पिटल में अंदर जाके बात कर रही हूँ, कभी मैं लड़की से बात कर रही हूँ। मैं मैंने उस दिन वो लड़की के साथ मैं वीडियो बना के लेके आई, जब मैंने लड़की से पूछा कि मेरे को पता कैसे लगा कि भाई लड़का गिरफ़्तार हुआ था। जब मैं लड़की से पहले दिन मिलने गई हूँ तो लड़की ने मुझे ये बताया कि पुलिस वालों ने इस पुलिस वाले के ही फ़ोन पे बात करवाई थी उस लड़के से मेरी थाने से। और वो पुलिस ने पुलिस ने अपने मोबाइल से इस लड़की को जो हॉस्पिटल में एक महिला पुलिस की जो ड्यूटी लगी हुई थी तारा तारा की, उसके फ़ोन पे इन्होंने पुलिस से जो इंचार्ज है उसने उसकी बात करवाई थी लड़की की उस लड़के से, जिसमें लड़की ने बोला था कि भाई जब उस टाइम पे ये जो मेरा प्रेमी है वो मेरे कमरे में ही था जब हमने लड़की को फेंका।
अच्छा, पुलिस ने अपने ही मोबाइल से बात करी। अच्छा, कमरे में था।
हाँ ये ये बातें वहाँ पे कबूली गई, वो वीडियो मेरे पास है, वो सारे सबूत मेरे पास हैं। उसके बाद फिर उसने उस जो महिला पुलिस के फ़ोन पे ही उन्होंने फ़ोन करके, क्योंकि वो बात मेरे को लड़की ने बताई, मैंने तो नहीं कही। अब वो गिरफ़्तार, मैंने चार बार उस लड़की से ये पूछा कि क्या उस लड़के ने तेरे से बात करी, उसने कहा कि थाने में इंचार्ज ने ही मेरी बात करवाई थी इस फ़ोन पे, और वही वो पुलिस वाली बैठी थी। एक बार उस पुलिस वाली ने भी कहा कि मैडम आप इंचार्ज से पूछ रहे हो, हमारे से क्यों पूछ रहे हो? अरे भाई मैं पूछ तो लड़की से तो पूछ रही हूँ, आप लड़की से क्यों पूछ रहे हो, आप इंचार्ज से ही पूछो। वो खुद ही पजल हो रही थी वो अपने किसी उसको लेके। उसके बाद फिर मैंने फिर मैंने सोशल मीडिया पे भी डाला कि भाई पुलिस इसमें चालाकी करने की कोशिश ना करे, भाई जो हमने उस लड़की के परिवार ढूंढा है उसको बचाने की पुलिस कोशिश बिल्कुल ना करे, क्योंकि कोर्ट भी है, यहाँ भी कोर्ट है, इसके बाद हाई कोर्ट भी है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी है। जो महिला शिवनगर में तीन दिन लगा सके, जो महिला दस दिन थाने में इसमें हॉस्पिटल में लगा सके, तो वो सुप्रीम कोर्ट तक रख, जाने की वो रखती है। सुप्रीम कोर्ट तक जाने की मतलब मैं हिम्मत रखती होंगी तभी तो मैंने ये बेड़ा उठाया होगा। उसके बाद फिर मेरे को अट्ठाईस तारीख को फिर पता लगता है कि भी इसको लड़की की छुट्टी होने लग रही है और इन्होंने एक, एक मतलब दरगाह में जाके इनकी शादी करवाने की प्लानिंग बना रखी है। और लड़के वालों ने ये कहते, क्योंकि वो पूरी मेरे पास वीडियो और ऑडियो और सब कुछ मेरे पास आ गई थी, जिसमें वो लड़के वाले ये कह रहे हैं कि भाई आप लड़की का जो वो काजी जो भी होता है जो इनका निकाह करवाता है उसको आप लेके आओ और आप तैयार रखना, और जैसे ही हम छुट्टी मिल जाएगी लड़की को हॉस्पिटल से तुरंत हम इस लड़की को ले जाके वहाँ शादी करवा के और उसके पास तसी उसके एसडीएम के पास ले जाके और तुरंत इस लड़की को मेरठ भेज दे। जो उसकी केस की आईओ है, जो जो भी है, मतलब सुनीता कुमारी थी, कौन है, उसने उसके पिताजी को ये कहा, क्योंकि मैं उस टाइम पे भी पीछे सुन रही थी, उसके पिताजी को ये कहा कि अपनी लड़की की शादी करके और तुरंत इस लड़की को यहाँ से Panipat में दोबारा तुम्हारी लड़की दिखनी नहीं चाहिए, इस लड़की को तुरंत भेज दो। उसके बाद तो मामला रफा दफा। इनको लगा कि सविता आ रही है, इस महिला को पकड़ाकर उसके बाद शांत बैठ गई। इनको ये नहीं पता था कि जब तक मैं मतलब वहाँ के उसको अंत तक मतलब उसके उसको सजा ना दिलवा दूँगी, मैं कैसे बैठ जाऊँगी भाई?
लेकिन ए, एक बात तो ये भी उठती है सविता जी कमेंट में भी आ, बात लोग पूछते भी हैं कि कथित प्रेमी के लिए सज़ा इतनी भी है ये भी है कि उसकी निकाह उसी से करवा दी जाए उसी प्रेमिका से करवा दी जाए और वो बच्चा उसी के हाथ में दे दिया जाए तो ये बात गलत होगी या ठीक होगी?
आप मुझे एक बात बताओ, जिस बच्ची के पेट में बच्चा था, गर्भ में उसको मारने की कोशिश करी, आपकी वीडियो आपके पास भी है, मेरे पास भी वो वीडियो, जिसमें लड़की ने खुद कहा कि भाई पहले गर्भपात करवाने की कोशिश करी, उसके बाद पैदा होने के बाद उसी लड़के ने उसके ऊपर दबाव बनाया कि लड़की को ऊपर से नीचे फेंक दो मारने के लिए, या तो ये दम घुट के मर जाएगी या ऊपर से इतनी बारह फुट ऊँची छत से फिर गिर के ये मर जाएगी। आप तीसरी बार उस उस माँ पे कौन मेरे को ये कह दो, जो ये कमेंट्स लिख रहा है या जो पुलिस कह रही है, क्या कोई मुझे ये लिख कर दे देगा कि उसके बाद ये बच्ची इनके पास सेफ है? क्या एक बच्ची, इतने बच्चे यहाँ मिले हैं, सभी बच्चे बाल गृह में गए हैं, बाल गृह में जाने के बाद छह महीने के या साल के बाद उन बच्चों को गोद दिया जाता है सरकार के द्वारा।
हम्म हम्म।
किसी बच्चे को अच्छा परिवार मिल जाए, किसी बच्चे को अच्छी परवरिश मिल जाए, इस बच्ची को या बच्ची यहाँ सेफ है या वहाँ कोई उसकी परवरिश करेगा वहाँ सेफ होगी।
लेकिन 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 उस माँ बाप के लिए भी तो ये दिक्कत होगी क्योंकि बदनामी सबको उनके जो परिवार कुनबा उनमें तो ये बात पता ही लगी होगी कि इसकी लड़की थी इसकी बहन थी इसकी चाची थी इसकी ताई थी जो भी है। आ, लेकिन अब उस लड़की से शादी करेगा कौन? ये भी एक बड़ा सवाल है। उन माँ बाप के लिए तो सवाल उठता ही है ये।
आप मेरी बात सुनो, हम शादी जिस टाइम पे उसके पेट में बच्चा था उस टाइम पे क्या उनको नहीं पता था? दोनों बालिग थे, लड़की भी बालिग है और लड़का भी बालिग है। हालाँकि कहीं ना कहीं से खबर ये भी सूत्रों से मिली है, आज मीडिया के माध्यम से ही मुझे सुनने में आया था कि लड़की नाबालिग है, जिसका आधार कार्ड फैक्ट्री में नौकरी करवाने के लिए बनवाया गया है। वो कहाँ तक सत्य है उसका मुझे नहीं पता, भी मैं झूठ बोल रहा हूँ आपके चैनल पे, उस बात का मुझे नहीं पता कि सत्य क्या है। लेकिन एक बात बताओ कि क्या जब उसके पेट में नौ महीने तक बच्चा था, उसके परिवार ने जब उसकी शादी क्यों नहीं करवाई?
हम्म
क्या मतलब बच्चे को, उस बच्चे का कसूर क्या है मुझे वो बता दो भाई।
हम्म हम्म
वो क्या हम ये नहीं कहते शादी करो आप, शादी करके भेजो जेल में दोनों को, शादी करो, जो छूट के आएँगे चाहे उनके सात साल की सजा बने, चाहे उनको दस साल की सजा बने, उसके बाद आन का आन का अपने आराम से रहे मियाँ बीबी।
हम्म। लेकिन ये बात तो ये भी है कि ये एक परंपरा जो है Panipat पुलिस ही चला देगी बच्चा पैदा करो समाज सेवी का sawitaarya ढूंढें उसके बाद उनकी शादी करा दो उनकी सेटिंग कर लो।
अरे हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। अब आपको मैं बताना चाहती हूँ कि आप, आप सिविल हॉस्पिटल में आपने भी देखा होगा कि उसकी लड़की का जैसे ही मैं बाहर आई हूँ उसी टाइम पुलिस के फोन से उस लड़की ने अपने पिताजी के फोन पे फोन किया। उसका पिता मेरे पास खड़ा हुआ था और मैंने उसके पिताजी से फोन ले लिया, फोन लेके मैंने स्पीकर ऑन कर दिया। पूरी मीडिया ने सुना है, पूरी दुनिया ने सुना है कि वो लड़की अंदर से ये कह रही है कि इंचार्ज ये कह रहा है कि भाई sawitaarya यहाँ पे आई थी और उसको ये नहीं पता लगना चाहिए कि हमारी शादी हो रही है।
हाँ हाँ। अच्छा।
लेकिन मैंने sawitaarya को ये चीज बता दी, आप अपने मुंह से मत बताना। उसकी ये सारी मैंने स्पीकर ऑन करके वो बातें सुनाई मीडिया को। मैंने कहा कि क्या मैंने पूरी बात स्पीकर ऑन ही तो किया था। दूसरी बात फिर उसके पिताजी ने, मैंने उसके पिताजी तक कहा कि पूछो लड़के वाले कहाँ तक आ लिए, तो उसके पिताजी ने लड़के वालों को फोन किया कि आप कहाँ तक पहुंचे। उन्होंने कहा सत्तर किलोमीटर, हम कोई नाम बताई जगह सत्तर किलोमीटर हैं और हम एक डेढ़ घंटे में Panipat पहुंच जाएंगे। सारी जो सेटिंग है वो पुलिस ने कर ली है और पुलिस खुद दरगाह में जाके शादी कराएगी और उसके बाद वहाँ पूरा मामला वो होके और उसके बाद हम ये मामला सारा रफा दफा हो जाएगा। ये पूरी जिम्मेवारी जो है वो इंचार्ज की है। ये बात वो वीडियो में है जो आपने अ, किसी मीडिया वाले ने ही जब मैं उससे बात करी स्पीकर ऑन करके उसकी वीडियो बनाई है।
उसके बाद अब भी मैं कुलवंत जी मैं आपको बता रही हूँ, हम लाइव यहाँ पे बैठे हैं, लड़के का पूरा परिवार, लड़का लड़की, लड़की का पूरा परिवार ग्यारह बारह चौकी में बैठा है। अब भी ग्यारह बारह चौकी चौकी में बैठा है। देखते हैं कि शाम को क्या पुलिस का कोई प्रेस नोट आएगा कि हमने लड़के को गिरफ्तार कर लिया, इस धारा में हमने उसको गिरफ्तार किया। आज सुबह भी जब मेरे को ये हुआ कि मैं कम से कम, क्योंकि मेरे को पता लगा कि भाई कहीं कोई कंप्लेंडर नहीं है, भाई कोई शिकायत करता हो सकता है कि पुलिस ने लावारिस बच्ची का एक मुकदमा दर्ज करके इसको रफा दफा करने की कोशिश करी हो। मैंने हाई कोर्ट में वकील से बात करी, उसने मुझे कहा कि आप दरखास्त दो इसकी, आप अपने एनजीओ के माध्यम से दे दो आप दरखास्त, और उसके बाद अगर जो इसको पुलिस बचाने की कोशिश करेगी तो पुलिस भी इसमें पार्टी बनती है। तो मैंने एक एसपी Panipat को एक लिखित शिकायत दी, और सबसे पहले जब मैं घर से चली, पहले मैं एसपी ऑफिस में दरखास्त दे के आई हूँ। दरखास्त दे के आने के बाद मैं जैसे रूटीन में डेली आती थी, इस मतलब जो मैं अपना मिशन चला रखा था मैंने इस लड़की के ये चीज़ें मौके पर पकड़ना कि पुलिस पिछले दरवाजे से भी ले जा सकती है, अगले दरवाजे से भी इनकी शादी करवाने के लिए ले जा सकती है। तो जब मैं मौके पे पहुंची तो वहाँ जाते जब मैंने पूछा तो उन्होंने कहा छुट्टी मिल चुकी है, और अभी ये जब सारा मामला ये हो गया कि इनकी शादी होने जा रही है और पुलिस लेने आएगी, शादी जाएगी। मैंने जब आई हो तो फिर बात करी तो आईओ ने मेरा फ़ोन ही नहीं उठाया। जब मैं आई वहाँ मौके पर पहुंची तो बोली मैं कोर्ट में थी। आप एक चीज़ बताओ कि क्या पुलिस जो मामला जो आपके चैनल पर भी लाखों लोगों ने देखा और चैनलों पर भी लाखों लोगों ने देखा, पुलिस उस मामले को कैसे दबा सकती है? मुझे ये बताओ कि उस मामले को पुलिस कैसे रफा दफा कर सकती है।
लेकिन आ, बड़ी बात अब ये भी है आज के बाद, क्योंकि आ, पूरी मीडिया वहाँ पर थी और Panipat के एसपी के पास भी ये मामला पहुँचा हुआ है, अभी लाइव भी चल रहा है VOICE OF PANIPAT पर, अभी भी पुलिस लड़के को गिरफ्तार नहीं करती। एक सुनने में ये भी आ रहा है कि लड़के को शायद पुलिस गिरफ्तार करके आज की आज उसकी जमानत जो है वहीं जमानत दे दे।
आप कुलवंत जी कमाल की बात कर रहे हो आप। 307 धारा में कैसे जमानत मिल जाएगी? इसके ऊपर 307 धारा बनती है। जो मैंने लिखित शिकायत दी है उस शिकायत में मैंने खुले शब्दों में ये लिखा है कि भाई लड़की के मुंह पे कपड़ा बांध के, कपड़ा डाल पैदा करके और नाल भी ना काट के उसके मुंह में कपड़ा बांध के और उस लड़की को 12 फुट ऊंची छत से नीचे फेंक के और पोलोथीन का भी मुंह बंद करके और उसको नीचे कुत्तों कुत्ते जब उसको नोच रहे थे वो बच्ची वहां मर सकती थी। उसको तो हत्या करने के लिए या तो गला घुट के मर जाएगी या वो वो मैंने लिखित में ये शिकायत दी है, उसमें 307 धारा बनती है। तीन तीन सौ सात में कैसे जमानत करवा देगी पुलिस बाहर की बाहर?
आप आप आपने शिकायत आपने शिकायत दी है, लेकिन जो पुलिस अपनी थ्योरी पे काम कर रही है, पुलिस अगर एक सौ चौंसठ के बयान दर्ज करवाती है, पहला समझा दे उस लड़की को, समझा के एक सौ चौंसठ में बयान दर्ज करवाए, उसके बाद पुलिस को कुछ ऐसा, पुलिस ऐसा कुछ पढ़ा दे उसको, एक सौ चौंसठ में वो चीज़ साबित ही ना होए कि ये ऐसा हो सकता है, लड़के को हल्की फुल्की धारा लगा के छुड़वा लिया जाए।
जी जी। लड़के पर कैसे हल्की फुल्की धारा कैसे कर दे? क्या जो आपके चैनलों पे वीडियो चल रही है, क्या वो सरेआम जो वीडियो में फेंक रखा है उसको पुलिस कैसे करेगी? उसको कैसे डिलीट करवा सकते हैं पुलिस?
पुलिस यहीं तो फंसी हुई है, पुलिस यहीं तो फंसी हुई है।
कहाँ डिलीट करेगी पुलिस उसको? जो आपके जो आपके चैनल पे चली या जो वहां पे वीडियो जिस टाइम पे वो लड़की से बात कर रही थी पुलिस, वहां की भी वीडियो मैंने खुद लड़की से बात करी है तो मैंने खुद वीडियो बनवाई है उस टाइम पे, क्योंकि मैं जब तक मीडिया नहीं थी मेरे पास, मैंने खुद वो वीडियो बनवाई जिसमें लड़की कबूल करने लग रही है भाई फलाना फलाना लड़का था और वो लड़का उस लड़के ने मेरे ऊपर वो करा, मेरे उसके संबंध थे और उसके बाद ही लड़के ने दबाव डाला और मैंने वो लड़का बच्चे ऊपर से फेंकी, उसको पुलिस कैसे वो कर देगी? कहाँ कहाँ से डिलीट करवाएगी पुलिस?
वो किस किस के मोबाइल से डिलीट करवाएगी? लाखों लोगों के उसके मोबाइलों पे जा रही है वो तो। किस किस के चैनल, किस किस के चैनल से डिलीट करवाएगी पुलिस? दूसरी बात, जब एक बात बताओ कि क्या इसका मतलब तो ये हुआ कि भी आप संबंध बनाओ, अगर अब अगर मान लीजिए इसकी माँ नहीं मिलती तो ये बच्चा कहाँ जाता? फिर भी तो वो बाल गृह में जाता बच्चा। लेकिन एक माँ है जिसने बच्चे को उसको एक रत्ती भर भी उस माँ को कोई वो नहीं था, दर्द था कि भाई मैंने बच्चे को ऊपर से फेंका है। और उस दिन भी आपने वो वीडियो भी होगी जिसमें वो लड़की मेरे पैर पकड़ रही थी कि मेरे ना माफ कर दो। मैंने कहा था कि इतनी सुंदर लड़की है, इसको आपने कैसे फेंक दिया ऊपर से, आपको थोड़ी सी भी दया नहीं आई। उसने कहा कि वो उस लड़के ने कहा था मेरे को तो नीचे फेंक दो। वो सारी वीडियो, उन वीडियो को कैसे डिलीट करवाएगी पुलिस?
ले, ले, लेकिन बड़े अधिकारियों तक मामला पहुंचाया अपने करनाल रेंज के जो आईजी हैं उन तक ये बात पहुंची है?
मैंने आज सीएम विंडो में लगाया और आईजी मैडम के नाम एक लेटर लिखा है, मैं कल मिल के आऊंगी मैडम को। और आज मैंने जो एसपी पानीपत को इसीलिए एक लिखित शिकायत दी है और एसपी साहब को मैंने कई दिन पहले Whatsapp पे भी मैसेज किया था इस मामले का, शायद अट्ठाईस तारीख को या कितनी तारीख को, कि भाई इस मामले में पुलिस सख्त से सख्त कार्रवाई करे।
तो एसपी ने देख लिया था आपका मतलब?
हाँ, देख देख लिया था।
उसके बाद कोई बात नहीं हुई?
नहीं।
अभी आगे क्या है?
आगे ये है भाई चाहे सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़े, सजा दिलवा के रहूंगी। और जो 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 पुलिसकर्मी इसको बचाने की कोशिश करेगा सबको पार्टी बना।
कुछ सत्तर हज़ार की सेटिंग की बात भी सुनने में आई थी कि परविंदर की आरोप हैं ये, कुछ ऐसा सुनने में आया आपके?
मतलब ये ये नहीं पता लगा कितने पैसे, लेकिन उन्होंने जो वहाँ के अधिकारी हैं, वहाँ के जो आदमी है, जो ससुराल पक्ष के लड़की का जो लड़का कथित, वो तो ससुराल पक्ष तो अभी नहीं बना है, वहाँ का कोई एक तिवारी है, वहाँ का जो प्रधान है वो तिवारी है, कोई शर्मा जी है, दो आदमियों के नाम आने लग रहे हैं जो पूरी बैठ कर सेटिंग करके गए हैं, लेकिन वो सत्तर हज़ार की नहीं, वो तो लाखों की सेटिंग है।
लाखों की सेटिंग है।
हाँ, मतलब ये नहीं है कि उसमें कोई पैसा नहीं खोला गया। उन्होंने ये कहा कि हमने उनका मुंह बंद करके और उनको पुलिस को और मतलब सारे सेटिंग पुलिस करवाएगी, हमने पूरी सेटिंग कर ली।
ये तो मैं भी वीडियो में सुन रहा था, दरोगा साहब ने सेटिंग करा दी पूरी।
हाँ, पूरी सेटिंग करा दी। और उसने दरोगा ने एक उसमें एक उसमें ये भी बोला गया है कि भाई दरोगा ने ये कहा कि वो आने लग रहे लड़की वाले और तुमने अपनी पूरी सेटिंग कर ली ना, जो उसकी जो वह शादी करवाने वाला जो लेके आते जो शादी करवाता है वो उसकी पूरी सेटिंग शूटिंग आपकी होगी है। और उसने ये कहा, अगले लड़के वालों ने ये कहा है, आप इन लड़की वालों ने जब उनसे ये पूछा है कि भाई हमारा क्या होगा अगर लड़की शादी करके चली जाती है, उसके बाद हमने कभी पुलिस कल को तंग करे या पुलिस हमें गिरफ्तार करे, तो उसने ये कहा कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, पूरा काम हम कल खत्म करके आएंगे, यो केस को ही हम खत्म करके आएंगे। वो सारी मेरे पास सब कुछ मेरे पास सबूत है, जिसमें पुलिस ने ये उसने ये कहा कि भाई सारी सेटिंग जो इंचार्ज दरोगा जी बोलते हैं इसको, ये दरोगा जी ने सारी सेटिंग जो है वो करवा दी है और पहले निकाह होगा और उसके बाद ये चीज़, और उसने ही कहा कि हम दोहरा खड़े होकर सारी चीज़ें कराएंगे और कल ही सारा मामला रफा दफा हो जाएगा।
पुलिस क्यों इंटरफेयर कर रही है इतना, और सविता आर्य को क्या लेना इस मामले से?
जो मैं तो किसको, मेरे को? मैं, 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 मैं नारी तो नारायणी उत्थान समिति जो मेरी है, मेरा जो एनजीओ है, जो वो बेटियों के लिए और महिलाओं के उत्थान के लिए काम करती है। इन्हीं नवजात बच्चियों के लिए मैं समाज में बाहर निकली थी, जिसको मैं हर रोज किसी न किसी को अपना दुश्मन बनाने लग रही हूँ। तो मेरा एनजीओ है, मेरा एनजीओ काम करता है, मेरी, मैं नारी उत्थान के लिए काम करती हूँ। एक बेटियों को, जिस बेटी को, एक नवजात बच्ची को पैदा करके एक मतलब, मैं तो ये कोई एक मतलब इतनी निंदनीय जो ये घटना थी, ऐसा जघन्य अपराध है कि उस बच्ची को मारने के लिए फेंक दिया। और ये पहली पहली बच्ची नहीं है, इससे पहले कितनी बच्चियां पूरे मतलब हरियाणा में कितनी बच्चियां मिलती हैं, कोई कूड़े के ढेर में मिल रही है, कोई डस्टबिन में मिल रही है, कोई कहीं मिल रही है, कोई कोई लड़के मिल रहे हैं, कोई लड़कियां मिल रही हैं। मतलब इंसानियत के नाते, एक मानवता के नाते हम काम करते हैं। कि इसका मतलब ये थोड़ा कि भाई हम ये, ये डर जाएंगे कि हमारे साथ कोई हादसा हो जाए, हमारे साथ कुछ हो जाए, ऐसे दरिंदों को सजा दिलवाएंगे हम तो।
पुलिस और दुश्मन बना लिया आपने, सेटिंग का खेल बिगाड़ दिया उनका।
जब उखड़ में सिर दे लिया तो मुसल तक डरना है, जब उखड़ में सिर दे लिया तो मुसल तक डरने की कोई जरूरत नहीं भाई। जो करना कर ले, इनकी जो पुलिस ने करना वो कर दे, बाकी मेरा अधिकारियों के ऊपर मैंने भरोसा है, मैंने क्योंकि हमेशा ही अधिकारियों ने मेरा साथ दिया है। जब भी कभी ऐसी उलझन में जब मैं उलझी हूँ, जब नीचे आईओ ने या इंचार्ज ने मेरा साथ नहीं दिया ना, उस टाइम पे अधिकारियों ने मेरा साथ दिया है। और मेरे को अब भी पूर्ण विश्वास है कि Panipat एसपी या आईजी या डीजीपी साहब इसमें पूरा संज्ञान लेकर लड़के को गिरफ्तार करेंगे और लड़के को और लड़की को कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी और दोनों को यहाँ से आज गिरफ्तार करके शाम तक आपके पास प्रेस नोट आ जाएगा, क्योंकि मुझे पूर्ण विश्वास है कि अफसर जो है इसमें मतलब निष्पक्ष जांच करके इसमें कार्रवाई करेंगे।
चलिए, ये भी पब्लिक की भी एक बड़ी उपलब्धि होगी क्योंकि आप लोगों ने उस मामले को बड़ा शेयर किया और आज का मामला थोड़ी देर बाद आप VOICE OF PANIPAT पर लाइव देखेंगे। सिविल अस्पताल में कितना बड़ा हंगामा हुआ और कैसे पुलिस उस महिला को लेगी और परविंदर कुमार क्या कह रहे हैं इस सारे मामले को लेकर। लेकिन बड़ी बात यह है कि Panipat पुलिस ने मैरिज ब्यूरो बना लिया। इतना बड़ा केस, 307 का केस, बच्ची को मारने की कोशिश की गई, बच्ची की मेहनत थी या बच्ची का लक था कि बच्ची जो है बच गई। लेकिन जो काम पुलिसकर्मियों को करना चाहिए, पकड़ना चाहिए, गिरफ्तार करके, एक मिसाल पैदा होती कि पुलिस पकड़ के गिरफ्तार करके उन दोनों को मीडिया के सामने पेश करती ताकि भविष्य में कोई भी ऐसा कृत्य करे, कोई भी ऐसा काम करे, कोई भी ऐसा कुकर्म करे तो वो पचास बार सोचे कि उनके ऊपर तीसरी आंख जो है है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। Panipat पुलिस की इस मामले में इतनी किरकिरी हो रही है, पूरे देश विदेशों में ये मामला जो है देखा जा रहा है। आप लोगों से अपील है कि इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें, क्योंकि, क्योंकि ये जो वीडियो है हर घर में पहुंचनी चाहिए, हर लोगों के पास पहुंचनी चाहिए ताकि लोगों को पता लग सके कि Panipat में आखिरकार चल क्या रहा है और Panipat पुलिस क्या कर रही है।
गृह मंत्री तक पहुंचेगी।
Panipat पुलिस के कप्तान बहुत ही सुलझे हुए अधिकारी हैं। हमें उम्मीद है कि इस मामले में वो सच्चाई की तह तक जाएंगे और अपने गुप्तचर लगाकर इस सारे मामले में क्या हुआ, इस सारे मामले को लेकर जो है मीडिया के सामने आएंगे या कोई बढ़िया प्रेस नोट जो है शाम तक जारी करें कि इस मामले में Panipat पुलिस ने क्या किया है। लेकिन उस अधिकारी को जरूर देखें जिनकी वजह से Panipat पुलिस की किरकिरी हुई है। इस समय की बड़ी खबर है कि सेक्टर 11-12 में जो बताया जा रहा है, जो हमारे सूत्र भी बता रहे हैं कि लड़के के परिवार वाले वहां पर बैठे हैं और लड़की के परिवार वाले भी वहां पर बैठे हैं। दोनों के निकाह की जो है बात चल रही है। हम ये नहीं कह रहे कि दोनों का निकाह ना हो, निकाह हो, लेकिन पहले उससे पहले इन दोनों की, दोनों को सज़ा मिलनी चाहिए, दोनों को जेल में जरूर डालना चाहिए। उसके बाद चाहे निकाह हो, वो कोर्ट का फैसला है, चाहे इनके परिवार का फैसला हो। VOICE OF PANIPAT के लिए प्रदीप पंचाल के साथ Kulwant Singh.